सबसे लगए पर इस वीडियो के अंदर मैं सबसे अच्छे लगए जिसको आप बंद करके ले सकते हूं वैसे वाले टाइप्स शेर करने जारी हूं तो अगर आप इंने से कुछ भी लेते हैं to आप कभी भी इसस्तासे स्टाटिस नहीं होगे कुछ यह बागर में बहुत ही अच्छे हैं और मैं आपकोशे प्रोडक्स दिखाने लग जाओं तो शायद एक दिन भी कम पढ़ जाए इतने सारे प्रोडक्स मेरे पास हैं जो मैंने 2020 में कि उठाने बहुत मुश्किल थे इसके अधर सारे ब्रैंड्स आपको देखने को मिलेंगी जैसे कि मैं हर ब्रैंड का कुछ नो कुछ ट्राइक करती रहती हूं तो चलिए विदाउट एनी फॉर्दर डू लेट्स बिगन विद आवर वीडियो तो रैंडमली मैं उठा रही हूं जो भी मेरे हाथ में आ रहे हैं तो सबसे पहले मैं आपको यह दिखाना चाहती हूं यह है वाव की एंटी एजिंग वाली नाइट क्रीम यह बहुत ही ऑसम वाली क्र क्रीम है तो अगर आपको कोई भी बहुत ऑसम क्रीम चाहिए हो तो अनडाउटली आप इसको ले सकते हो यह वाव की थोड़ी से महेंगी जरूर आती है पर इतनी अच्छी क्रीम है कि मैं क्या बता हूं आपको अगर आपने मेरी वीडियो भी देखे हो इसकी रेव्यू वा कर रही हूं कि आप इसको अनडाउटली ले सकते हैं वह है ममा अर्थ का विटामिन सी वाला फिर्स मास इसकी तो मैं जितनी तरी से करूं उतना कम है मैं आपको खोल के दिखा देती हूं मैंने सबकुस बॉक्स में इसलिए समाल के रखा है कि इतने जादा प्रोडक्स होगे कुछ लोग होते हैं वाइटनेस के लिए उसके लिए अच्छा है एकने के लिए अच्छा है और साथ में स्किन को जो है बहुत ही अच्छे से मॉस्टराइज करता है आप देख सकते हैं मैंने काफी यूज कर लिए बहुत अच्छा प्रोडक्ट है इसको मैं मतलब अगर 10 म कि मुझे बहुत अच्छा लगा वह यह ममा अर्थ का उप्तन योगरेट तो अगर आप कोई बेस्ट मॉस्टराइजर की सर्फ में हो तो आप इसको डेफिनेटली ट्राइट कर सकते हो इस तरीके की पैकेजिंग में आता है इंडवीजवल रेव्यू जो है मेरे चैनल पर यूल yêu, एक ठीक्षी बहुत अच्छा ही, इस बहुत माइं टीक्ष्चर है हर बंदा ऑ静 उलिए Girls के अच्छ यह को ड्यूली वर्शेक कर सकते 과आ यह तो यह तो यह मुझे बहूत अच्छा लगा जैसा कि मैंने आपको बताया आप आप आखे बंद करके इसको घुषर कर इस वीडियो में मैं सिर्फ आपको वह दिखाऊंगी जो सबसे बेस्ट है तो इससे नेक्स प्रोड़क्ट जो है अगें फ्रॉन दो ब्रैंड ममा अर्थ और यह है ममा अर्थ का स्लीपिंग फेस मास्क तो अगर आप मेरा चैनल देखते हैं तो मैं इसको रिसेंट में यूज कर दो बहुत हैं वह सब्सक्राइन आपको करें करें अपने अफ्राइब कर सबस्तों बहुत हैं सलिपिंग मास्क हैँं तो में आपको ब्रैंड वाइस बथ्याम है आपको अटा गया जए सबसे पहले व्यच्छ प्रडक्ट नहीं और सबसे बस्त मुझे एंकी एंटी एज को तो इससे नेक्स प्रोडक्त जो कि मैं आपको रेक्कमेंड करना चाहूंगा मेरे लिए बहुत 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 राइश रहा वो है ममा आर्थ का विटामिन तो आखे बंद करके ले सकते हूं तो नाउ मुवन टू नेक्स ब्रैंड जो कि गुडवाइब तो गुडवाइब से मुझे सबसे बैस वाले प्रड़क्त क्या लगते हैं मैं आपको दिखा देखेंगे तो सबसे पहला यह है यह गुडवाइब का रोज ग्लो टोनर पहुत वाला टोनर है कोई भी स्किन टाइब वाला इसको ले सकता है तो इतने प्रड़क्त में आपको दिखा रहे हैं सबके इंडिविजुल रेव्यू मेरे चैनल पर आपको देखने को मिलेंगे आप जाके चेक आउट कर सकते हैं तो नेक्स प्रड़क्त की अगर मैं बात करूं इसके इंदर एलो एंड को कुमबर की गुड़नेस है वह आपके फिंपल्स को भी ठीक करेगा और स्किन को एक कूलिंग एफेक्ट भी देगा तो इसका इंडिविजुल रेव्यू मेरे चैनल पर है बहुत ही अच्छा प्रोड़क्त है गुड़ बाइं नेक्स प्रोड़क प्रोड़क्त है और यह जो टीटरी वाला वेरियंट है इस प्रोड़क्त के लिए है तो मेरी एक्ने वाली स्किन है तो मैंने इसी को ट्राय किया मुझे बहुत अच्छा लगा इससे लगाने पर कोई पिंपल्स नहीं आते स्किन को काफी अच्छा ग्लोव एंड ग्लास कि टाइप प्रोड़क्त करता है यह तो यह भी गुट ऑप्शन है फॉर बाइंड नेक्स प्रोड़क्त जो है यह बैस सेलिंग प्रोड़क्त है तो अगर आप बैस सिरम लेना चाहते हो आपकी कैसी भी स्किन है मेरी ओली थी मुझे डाउट था इसको लेने पर पर यह बहुत ही अच्छा लगा प्रोड़क्त बहुत अच्छा है यह और जितनी तारीफे करूं उत्रा कम है क्योंकि मेरे को बहुत अच्छा लगता है तो यह बहुत ही अच्छा उप्शन है फॉर बाइंग तो हम ब्रैंड वाइस चल रहे थे पहले वाव दिखा है मैंने आपक प्रोड़क्त दिखा देती हूं जो कि मुझे अच्छे लगते हैं तो वह यह यह इंडर्स वैली की एलोवेरा जेल बहुत बढ़िया वाली जेल है आप देख सकते हैं मैं इसको रेगुलर में यूज करती हूं आप चाहिए इसको ऐसा एलोवेरा जेल यूज करो चाहिए तो बहुत अच्छी लगे मैं इसको काफी टाइम से यूज कर रही हूं तो यह मेरी वन फेवरेट प्रोडक्त तो मेरे लिए तो बहुत यह अच्छा वक्त करते हैं तो मैं इसको डेफिनेटली इंक्लूट करूंगी इस वाली वीडियो के अंदर कि यह वीडियो है इसके प्रोड़क्त और 2020 नेक्स प्रोड़क्त जो कि मुझे बहुत अच्छा लगता है वह यह अंबा हल्दी वाला टोनर तो मेरी तो सिंकेर में आपको हल्दी चंदन यह सब मिलेगा क्योंकि मेरी जो सके नहीं वह एक्ने प्रॉंज के नहीं एकने आते रहते हैं तो इसलिए मै हल्दी वाला टोनर है बहुत बैस्ट है स्किन पर लगा कि कोई इरिटेशन नहीं होती बहुत ही अच्छा प्रोड़क्त है तो अगर आप कोई बैस्ट टोनर इन बजट चाहते हैं कि आपको बजट में मिल जा और अच्छा भी हो एकने स्किन के लिए तो आप इसको डेफि बहुत सारे एर्प्रोडक्त हैं हर ब्रेंड के सारे में नहीं दिखा सकती इस ब करते हैं कि कभी भी ट्राय करती देती हूं कभी sleeping mask लगा लिए कभी night dream लगा लिए बदल बदल के change करकर के लगाती देती हूं तो मेरे लिए तो यह बैस्ट रहे 2020 के अंदर यह प्रोडक्स को मैं री पर्चेस करना चाहूंगी इतने अच्छे लगे तो इंदा यह लास्ट वीडियो ऑफ 2020 तो I wish you a very very happy new year so I will meet you in the next video till then I am signing off bye